आधरणिय अध्यक्षी मैं माननिय अनुराग धाकुर जी द्वारा प्रस्तुर राष्ट्रपती अभिभाषन पर धन्यवाद प्रस्ताव का समर्थन करने के लिए आपके समक्ष उपस्तित कूँ अध्यक्ष्री मैं आपका और अपनी पार्टी का धन्यवाद करती हूं कि इतने महत्वपूर्ण मुद्दे पर मुझे अपना मत रखने का अवसर मिला है अध्यक्ष्री ये राष्टपती अभीभाशन एतिहासिक है अध्यक्ष्री जी क्योंकि इसमें एकदशक के मोधी सरकार की अद्वितियक कार्यों का चितरण ही नहीं बलकि आने वाले स्वर्नेम्काल यानि विकसित भारत के संकल्प का उद्गोष भी है मोदी जी की जनकल्याणकारी योजनाओं का असर और उनके विकसित भारत के विजन के जो जनता का अगाद विश्वास था उसी के कारण से अध्यक्ष जी एंडिये को तीसरी बार जनता ने पूर्ण बहुमत का जनादेश दिया महा महीम राष्टपती जी ने अपने अभिभाशन के पारिग्राफ तीन में जो कहा है आपके माध्यम से समक्ष के पूरे के पूरे सदन के समक्ष पुनः दहराना चाहूंगी दो हजार चौबिस का चुनाव नीती नियत निष्ठा और निर्नयों पर विश्वास का चुनाव रहा है मजबूत और निरनायक सरकार में विश्वास, शुशाषन, स्थिरता और निरंतरता में विश्वास, इमानदारी और कड़ी महनत में विश्वास, सुरक्षा और सम्रिधी में विश्वास, सरकार की गैरिंटी और डिलिवरी पर विश्वास, विक्सित भारत के संकल्प में व पर मोहर है अध्यक्षी एक दशक में ये पहली बार ऐसी सरकार भारत में आई है जिसकी कथनी और करनी में अंतर नहीं जो कहा वो किया भारा 370 हटाई जो कहा वो किया भग्द राम मंदर का निर्मान किया जो कहा वो किया CAA लेकर आए जो कहा वो किया वन रैंक वन पेंशन लाए जो कहा वो किया Make in India की नीव रखी जो कहा वो किया पिछले दस वर्षों में मोदी सरकार ने भारत की अर्थ विवस्था को इतना सशक्त करा है कि अध्यक्ष जी हम ग्यारवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था की जगे मात्र एक दशक में विश्व की विश्विक पटल पर पाचवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था बनेगे और अध्यक्ष जी ये असाधारण परस्थितियों में हुआ है पूरा का पूरा विश्व कोविड-19 की महमारी से जूज कर निकला है अभी भी विश्व के कई देश हैं जो युद्ध की अगनी में जुलस रहे हैं लेकिन भारत मोदी जी के नेत्रित में विश्विक पटल पर तीसरी सबसे बड़ी अर्थ विवस्था बनेने के पत पर अग्रसर है हमारे माननिये प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी ने दो हजार से तालेस तक भारत को एक विकसित राष्ट बनाने का एक संकल्प लिया है इस संकल्प के चार मुख्य स्तंब है पहला स्तंब दूसरा नारी शक्ति तीसरा किसान कल्यान और चोथा गरीब कल्यान अध्यक्ष्टी यदि आप युवा शक्ति की बात करते हैं तो किसी भी प्रकार का अवसर यदि आप भारत की युवा शक्ति के समक्ष प्रस्तोत करते हैं तो उस अवसर का लाव लेने के लिए युवा शक्ती चूकती नहीं है शिक्षा के परियाप्त अवसर हुए इसके लिए मोधी सरकार ने एक दशक में साथ नए आयाइटी सोला नए ट्रिपल आयाइटी साथ नए आयाइम्स पंद्रा आयाइम्स हॉस्पिटल्स तीन सो पंद्रा मेडिकल कॉलोजेज और तीन सो नब्बे नए विश्व विद्याले स्थापिट करें हैं स्टैंट अप इंडिया और स्टार्ट अप इंडिया के अगर हम बात करें तो इन दो योजनाओं के कारण अध्यक्ष जी देश का युवा जॉब सीकर की जगे जॉब क्रियेटर बना है इस जॉब क्रियेशन से विल्ट क्र की तरफ वो अग्रसर है और आप जैसे माननिये अनुराग ठाकुर जी ने भी सदन के समक्ष रखा आज भारत स्टार्ट अप इको सिस्टम में विश्व की थर्ड लार्जिस्ट इको सिस्टम है अध्यक्ष जी मुद्रा योजना में स्वर रोज़गार के लिए आप ये द देश में एक लाख एक्यासी हजार स्टार्ट अप कंपनिया हैं जिसमें से सौ से अधिक युनिकॉर्ण्स हैं पिछले दस वर्षों में भारत इस ऑफ डूइंग बिजनेस के इंडेक्स पे 142nd position से 63rd position पे पहुचा है और पिछले 24 वर्षों में यानी 2000 से 2024 में ही भारत में कुल 990.97 बिलियन डॉलर्स का FDI आया है जिसमें से अध्यक्ष जी 67% यानी 667.4 110 बिलियन डॉलर्स मात्र पिछले एक दशक में एंडिये की सरकार में आया है Today भारत has become a leader in the world of manufacturing चाहे electronics हो चाहे automobile हो चाहे रक्षा उपकरण हो भारत एक अग्रणी निर्माता के रूप में वेश्विक पतल पर उभर रहा है और इस नई दुन्या में, microchips are the new oil, semiconductors और chip manufacturing की दुन्या में भारत कहीं पीछे ना छूट जाए इसके लिए मोदी सरकार सवा लाख करोड रुपे का infrastructure पहले ही उदगातित कर चुकी है असम में 27,000 करोड का semiconductor का plant भी बन रहा है वो दिन दूर नहीं अध्यक्जी, जब chip manufacturing और semiconductors की दुन्या में भारत will be a global leader प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नेत्रित्व में भारत में बहुत ही transformative programs आए हैं जैसे digital India, जैसे make in India, जैसे start-up India इनके कारण भारत के युवाओं की entrepreneurial spirit को बहुत जादा प्रोचाहन मिला है अब हम आते हैं, विकसत भारत के दूसरे स्तंभ पर, यानि नारी शक्ति अध्यक्जी हम सबने सुना है, कि चूले की रोटी का स्वाद बड़ा गजब है लेकिन उस चूले की रोटी के स्वाद के चक्कर में, मेरे देश की मातर शक्ति के फेपड़े जुलस जाते हैं पहले जाती है, लकडी काटती है, या लकडी बींदती है गठरी सर पर लेकर आती है, बीस से बच्चिस मिनट लगते हैं, चूला सुलगाने में लेकिन नरेंद्र मोधी जी ने दस करोड से जादा उज्वला गैस कनेक्शन्स देके, मातर शक्ति को धुए की जिद्धी से लिजाद दी हमारे देश में, हमारे देश में बच्चत की आदत हमारे देश में एक-एक को मातर शक्ति ने सिखाई आप सबको याद होगा, वो नानी जो रामायन के पन्नों में पैसे छुपाती है, वो दादी जो चीनी के जार में पैसे छुपाती है अरे उन चोरी के पैसों से कुलफी फलूदा खाने की मिठास ही अलग है लेकिन कितनी अचम्बे की बात है अध्यक्षी, जिस मातर शक्ति ने देश को बचत सिखाई, उनके पास बैंक अकाउंट ही नहीं थी नरेंद्र मोदी जी प्रधान मंत्री जनधन योजना के तहट देश की मातर शक्ति को फॉर्मल बैंकिंग सेक्टर का उन्होंने उसे हिस्सा बना ते अध्यक्षी, पचास करोड से अधिक बैंक के खाते खुले प्रधान मंत्री जनधन योजना में, जिस में से 56% महिलाओं के खाते थे हमारे यशश्वी प्रधान मंत्री नरेंगर मोदी जी ने ये भी सुनर्श्चित करा कि महिलाओं के स्वरोजगार के लिए उनके पास आर्थिक सपोर्ट यानि फाइनाशल सपोर्ट की उपलबधता हो प्रधान मंत्री मुद्रा योजना के तहट कुल रिण जो संक्शन हुए ही उसमें से 69% महिलाओं के लिए संक्शन हुए इसी तर स्टांड़ इंडिया के तहट अध्यक्जी 84% रिण महिलाओं के लिए संक्शन हुए इंडिये सरकार ने एक करोड लखपती दीदी का जो टारगेट रखा था सेल्फ हेल्फ ग्रूप मूवमेंट के माध्यम से वो तो पहले ही लक्श प्राप्ती हो गई है इसलिए मोदी सरकार ने अब ये लक्श बढ़ा कर तीन करोड महिलाओं को लखपती दीदी बनाने का रखा अध्यक्जी महिलाओं को सशक्त बनाने के उद्देश से प्रधान मंत्री जी लाए हैं नवो ड्रोन दीदी मेरे देश की बेहन बेटियां अब ड्रोन पाइलेट पनेगी ना केवल इससे क्रिशी कार में आधूनिक टकनीक का इस्तमाल होगा लेकिन आप ये देखिये समाज की सोच में भी अंतर पड़ेगा इस गोई तो नोट अवरेज टिकनोलजी फोर मॉडरिनाइज़ेशन अग्रेरियन एकॉनमी अव इंडिया बट आप जोड़ेश एक्टोनिक शिफ्ट इन प्साइक्वलोजी अव ड्रोन दीदी विकसेद भारत के दो पहलूँ को छूती खृषी कल्यान और महिलाशक्ति महिलाव का लेकन वास्तविक और असली सशक्तिकरन तब होता है जब वो नीती निर्मान में हिस्ता बनती है अध्यक्षी यहाँ पे कई सदस्य हैं यहाँ पे आदर्निया हरसिम्रत कौर जी भी बैठी है वो तो श्वैम इस बात की साक्षी है कि सोलवी लोक सभा में तबकी माननिय विदेश मंत्री शिमिती सुष्मा स्वराज ने राष्ट्रपती अभिभाशन के धन्यवाद प्रस्ताव के उन्मोधन के वक्त एक इच्छा प्रकट करी थी 33% महिला आरक्षन के लिए ताकि महिलाओं का राजनेतिक सशक्ति करण हो सके अध्यक्षी मेना मन प्रफुलत हो उठता ये कहते हुए कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी और उनकी सरकार ने सत्रवी लोक सभा में ही ये स्वप्न हकीकत में तब्दील कर दिए अध्यक्षी अध्यक्षी अध्थारवी लोक सभा में सुश्मा स्वराज की दी हुई ये आखें नारी शक्ती वंदन अधिनियम को लागू होते इस सदन में देखेंगी और इस एतिहासिक पल की साक्षी बनेंगी विक्सित भारत का अगला स्टम्ब है किसान कल्यान देवतुल्य है और इसी लिए एंडिये सरकार ने इन देवतुल्य किसानों के लिए तीन लाख बीस हजार करोड रुपे पियम किसान सम्मान निधी के तहट पहले ही वितरित कर दी है नई सरकार जैसे ही आई पहला सबसे बड़ा निर्णे हमारे यशश्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोधी जी ने लिया 9.26 करोड किसानों को 20 हजार करोड रुपे ट्रांसफर करने का एंड ये सरकार ने किसानों की आई बढ़ाने के लिए MSP में रिकॉर्ड बरहुत्री करी है और्गानिक फार्मिंग, कोल स्टोरेज, क्रिशी आधारत उद्योग, देरी और मत्य पालंग में आधारत उद्योग को कोभी प्रोचाहित करा गया है ग्रामीन सडक योजना के तहट 3,20,000 किलो मीटर से जादा सडके बनाई गई गई विक्सित भारत का चोथा और सबसे महतपूर्ण स्तंब है गरीब कल्यान अध्यक्ष जी, प्रधान मंत्री गरीब कल्यान योजना विश्व में सबसे बड़ी सामाजिक कल्यान योजना साबित हुई है इसमें 81 करोड से जादा लोगों को मुफ्त खाध्यान की सामगरी यानि मुफ्त राशन देकर मोदी जी ने खाध्य और पौशन की सुरक्षा सुनिश्चित करी है जब हम देश की अर्थ विवस्था की गाथा गाते हैं तो वो रेड़ी पत्री वालों के बिना अधूरी है नरेंद्र मोदी जी ने पीम स्वन धी के तहट सक्तर लाग से जादा रेड़ी पत्री वालों यानि स्ट्रीट वेंडर्स को ग्यारा हजार करोड का रिन बिना ग्यारंटी के मुहिया करवाया है अध्यक्ष जी जिनकी ग्यारंटी कोई नहीं लेता उनकी ग्यारंटी लेते हैं नरेंद्र मोदी हर व्यक्ति का एक श्वप्न होता है कि अपनी पक्की एक छत हो पी-एम आवास व्योजना के तहट इंडिये की सरकार ने इस खाब को हकीकत में बदला है चार करोड से जादा पक्के मकान इस देश के गरीब को दिये गए हैं और अब पी-एम आवास व्योजना के तहट तीन करोड और पक्के मकान बनाने का संकल्प लिया गया है आई उश्मान भारत के तहट पच्पन करोड से जादा लाभार्जियों को मुफ्त इलाज मिला लेकिन आने वाला जो भवेश्य है वो बहुत ही स्वढ़ने में अध्यक्जी एक वक्त आता है हर युवा की जिन्दगी में जब उस उम्र के पड़ाव में आपके माबाप आपके बच्चे बन जाते हैं और आप अपने माबाप के माता पिता हर युवा को हर वक्त चिंता रहती है माबाप के इलाज की आयुश्मान भारत में सक्तर बरस के हर वरिष्ट नागरिक को और ट्रांसजेंडर कम्यूनुटी को भी इसमें लाभार्तियों की श्रेणी में अब इंडिये की सरकार लाईगी कितनी राहत की बात है इस गेश का युवा भी अब सास ले सकता है कि पांच लाख रुप्या सालाना माबाप की हेल्थ की प्रती सरकार मुहिया करवानी वाले है पीम सूर्य घर एक ऐसी फ्यूटरिस्टिक योजना है जहां पर आपके घरों के छटों पर सोलर पैनल्स लगाकर भगवान सूर्य नारायन की उर्जा को के माध्यम से मुफ्त बिजली बनाई जाएगी और अध्यक जी मुफ्त बिजली से भी बेहतर है कि वो जो बची हुई बिजली है एकसेस बिजली आप ग्रिड पर बेच कर एक नई इंकम का सोर्स एक नया आयका सोर्स भी होगा लेकिन मोदी सरकार अलग है अध्यक जी केवल नीति निर्मान ही नहीं करती केवल योजनाई ही नहीं बनाती केवल उन योजनाओं का लाब जन्चब तक नहीं पहुचाती लेकिन वो लाब सुनिश्चत हो लास्ट माइल डिलिवरी हो उसके लिए विक्सित भारत संकल्प यात्रा भी निकालती है, अध्यक्षी, मोधी की गैरंटी की गारी आपके दर्वाजे आती है, जनता के दर्वाजे आती है, सभी सरकारी योजनाएं एक ही छत के नीचे है, आपको अधारकात बनाना है, काउंटर वही है, PM स्वर्नी दी चाहिए, काउंटर वही है, आपको उज्वला ग्यास कनेच्शन चाहिए, काउंटर वही है, good governance के साथ-साथ, accessibility to that good governance, मोधी सरकार सुनिश्चित करती है, एक अच्छी सरकार जो आए आपके द्वार अध्यक्षी, सरकारे आईं और सरकारे गईं, गरीबी हटाओ, गरीबी हटाओ, केवल एक चुनावी जुमला बनकर रह गया था, लेकिन यशश्वी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी जी ने सुनिश्चित करा, पचीस करोड लोगों को मल्टी दिमेंशनल गरीबी की रेखा से उभाड़ा, आज का दिन एक बहुत ही महत्वपूर्ण दिन है, अध्यक्षी मैं श्वय में एक वकील हूँ, और खुद अपने व्यक्तिगत अनुभव से कि आज का दिन एक जुलाई हम वकीलों की फ्रेटर्निटी में उत्साह का माहौल लाने वाली है, क्योंकि एक न्याई संग्ता लागू हो रही है, पहले के कानून ब्रेटिश राज की घुलामी की बेडियां थे, जो हमारी न्याई प्रणाली को जकड़े हुए थे, पहली बार भारत में एक ऐसी दंड प्रणाली आ रही है, जिसका धे न्याई होगा, क्योंकि अध्यक्षी जब कोई एसा कानून विलाईती हुकूमत बनाती है, तो उसका उद्देश न्याई नहीं होता, उसका उद्देश दमन होता है, क्योंकि वो चाहती है कि उसके हुकूमत बरकरार रही, लेकिन पहली बार देश में भारत ये दंड प्रणाली आएगी, जिसका धे न्याई होगा, न्य लोज का जो एक एक्स्पीदियन सी लाईगी, एक तेजी लाईगी भारत के किर्मिनल जस्टिस सिस्टम ने, क्म्यूनिटी परनेल्टी पहली बार भारत में इंटर्ड्यूस हो रही है, इसका मतलब है, अगा बहार्ट जी लोज बार देश इस नहीं है, इसका मतलब है, ने एंडिये की सरकार को तीसरी बार पूरा प्रहमत दिया है पर अध्यक्ष जी विपक्षी गटबंदन ऐसा प्रदर्शत करता है जैसे कि नाराइनी सेना इनके पाले में खड़ी है पर अध्यक्ष जी इतना जरूर कहूंगी कृष्ण तो कर्म के कायल हैं इसलिए उनका यह दिखाने का प्रयास करें कि स्वैम अक्षोहनी सेना उनके पास है अध्यक्ष जी बहुत चौकाने वाली बात है कि वो विपक्ष जिसने आपात काल लगाने का अधर्म करा वो विपक्ष जिसने भारत के सम्विधान का गला घोटने का अधर्म करा जिसने इस देश के ल जिसके गटबंधन के सदस्य आज भी दिल्ली में एक constitutional crisis create करते हैं क्योंकि वो अपनी जिद पे अड़े हुए हैं कि वो अपनी सरकार जेल से चलाएंगे क्यों क्योंकि वो सकता के मुह में मदमस्त हैं और दिल्ली उनके इस मुह से तरस्त है अध्यक्ष जी बड़ी अजीब बात है दिल्ली आज पानी के लिए तरस रही थी एक बारिश हो गई तो पानी से तरस्त हो गई लेकिन ऐसा लगता है कि विपक्षी गडबंधन में या आ आम आदमी पाटी में एक आपातकाल और एक आकाल पड़ा हुआ है कंपिटेंस का और टैलेंट का और इसी लिए मानिनिय मुख्यमंत्री अर्विंद केजरिवाल जी मुख्यमंत्री की सीट को जकड़ कर बैठे है मैं पूछना चाहती हूं ऐसा विपक्ष जो पॉलिसी पराल अद्रिस का धर्म करता है जो लैक ऑफ गवर्णनस का अधर्म करता है वो धर्म की बात करकर इस सदन में कैसे आठे आ सकता है जब ये सदन इमर्जन्सी की रेजियोशन पास करना चाहता है इमर्जन्सी का खंडन करते हूं अध्यक जी मुझे एक प्रसंग यादाथा है महा भारत में युधिष्टर को जब अकर्मनत अग्रसित कर गई तो वो पितामा भीश्म के पास करें पितामा भीश्म ने युधिष्टर जी को सुशासन के कई सूत्र दी लेकिन एक मूल मंत्र भी दिया और वो मूल मंत्र था यतो धर्मस ततह कृष्णव यतो कृष्णस्य ततो धर्म जहां धर्म हैं वहां कृष्ण हैं जहां कृष्ण हैं वहां विजय हैं अध्यक जी धर्म तो नरेंद्र मोधी जी के ही पाले में खड़ा है लोक तंत्र में मतदाता देवतुल्य होता है छे दशक में तीसरी बार लोक तंत्र में भारत के देवतुल्य मतदाता ने विजय श्री का आशीरवाद NDA की सरकार को नरेद्र मोधी जी के नेत्रित्व में दिया है कुछ दिन पहले मैंने टीवी पे देखा विपक्ष के बहुत ही बड़े नेता मीडिया के बंधुओं से अयोध्या धाम से जीते हुए अपने जनप्रति निधीक का परिचे करवा रहे थे और उन्होंने कहा ये हैं अयोध्या के राजा अध्यक्ष जी ये विपक्ष की राजसी मानसिक्ता को परिलक्षित करता है अध्यक्ष जी हम तो सत्ता पक्ष में होकर भी सेवा पर्मो धर्मो वाले राश्च सर्वो परिवाले हैं हम तो हमारे तो यशच्पी प्रधान मंत्री भी अपने आपको देश का प्रधान सेवक कहते हैं अध्यक्ष जी हमारे तो राजा राम है धर्म हमारा काम है जपते तो हम मा भारती का नाम है इसलिए तो नरेंद्र मोदी के सामने फेल बाकी सारे तमाम हैं विफॉर्म, पॉफॉर्म और ट्रांस्फॉर्म के वॉर्क एठिक के साथ, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास इस मूल मंतर को आत्म साथ करते हुए विक्सित भारत के संकल्प को सिध्धी तक लेकर जाएगी NDA की ये सरकार मुझे ये पूर्ण विश्वास है लेकिन मैं साथ में ये आशा भी करती हूँ कि ये सदन एक जोट होकर उस संकल्प को सिध्धी तक ले जाने में मदद अवश्य करेगा अध्यक्ष जी आपने मुझे समय दिया और अपनी बात कहने का अफसर दिया आपका बहुत बहुत धन्यवाद मैं पुनह इस धन्यवाद प्रस्ताव का अनुमोधन करती हूँ